एक गाउ में खंडरों के पास एक कुवा था, एक व्यक्ति उस कुवें के पास से गुजर रहा होता है, तभी उसे कुवें से बहुत तेज चमकती हुई रोशनी दिखाई देती है, फिर वे उस कुवें में जाक कर देखता है, तो उसे कुछ चमकती हुई चीज दिखाई दे अरे ये क्या चीज है ये तो बिल्कुल सोने की तरह लग रही है फिर वह सूखे हुए पेड़ की मदद से कुए में उतर जाता है अरे वाह वाह ये तो सोने का सिक्का है लगता है मेरे हाथ कोई खजाना लग गया है फिर वह सूखी हुई डंडी की मदद से वहां खुदाई क करने लगता है अरे वाह मेरा शक तो सही निकला मैं तो सच में माला माल हो गया हाहा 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 फिर वह और सिक्कों के लालच में और गहरा गढ़ा खोद देता है तभी उस गढ़े में से एक हीरे की अंगुठी मिलती है वह उस हीरे की अंगुठी को खीचने की कोशिश करता है तो अंगुठी के साथ साथ पूरा का पूरा हाथ ही बाहर निकल आता है यह देख कर वह बहुत घबरा जाता है और उस हाथ से अंगुठी निकाल कर जल्दी से पेड़ की मदद से कुए से बाहर निकल जाता है और वहां से भाग जात फिर एक दिन उस कुएं के पास से गुजर रहा होता है इतनी तेज रोश्णी देखकर वह चौक जाता है और कुएं में जाकने लगता है तभी वह खूनी हाथ उसे कुएं के अंदर जीश कुट रहे अरे कोई मुझे बचाओ अरे बचाओ बचाओ एए मेरी अंगूठी मुझे वापस लोटा दे वरना तेरी टुकडे टुकडे करके ठा जाओंगा कंकाल भाई मैं तो सिर्फ इस कुएं में जाक कर देख रहा था मुझे नहीं पता आपकी संगूठी की बात कर रहे हो कंकाल भाई मुझे जाने दो जूट मत बोल तुने ही मेरी अंगूठी चुराई है उसे मुझे अभी के अभी वापस कर दे है यह भग्वान अब मैं इस कंकाल को कैसे यकीन दिलाऊं कि इसकी अंगूठी मैंने नहीं चुराई रे कंकाल भाई मेरे विश्वास करो मैं सच बोल रहा हूँ चाहे तो मेरी तलासी ले लो अगा तुने मेरी अंगूठी नहीं चुराई तो फैकस ने चुराई रहे जल्दी उसका नाम बता ये कंकाल जी मुझे नहीं पता कौन कमबकत आपकी अंगूठी चुरा कर भाग गया है ये भगवान आज तो बाल बाल बज़िया लेकिन वह हाथ किसका हो सकता है अरे यार कहीं वह हाथ किसी भूत प्रेत का तो नहीं था ये भगवान कहीं मुझे से कोई गलती तो नहीं हो गई अजी ये आपके हाथ में क्या है अरे वाह आप तो बड़े छुपे रुस्तम निकले जी ये अंगूठी मैं तुम्हारे लिए ही तो लाया हूँ अरे मर गया अरे ये कंकाल तो मुझे जान से मार डालेगा अरे कंकाल भाई मुझे छोड़ दो मुझे मारने से तुम्हें तुम्हारी अंगूठी वापस थोड़े न मिल जाएगी भाई मुझे छोड़ दो मैं तुम्हारी अंगुठी ठूणने में तुम्हारी मदद कर सकता हूँ मुझे एक दिन का वक्त दे दो मैं तुम्हारी अंगुठी वापस लाकर दे दूँगा ठीक है लेकिन अगर तु एक दिन वापस नहीं आया तो मैं तुझे सुंगता सुंगता तेरे घर पहुच जाओंगा फिर वहीं तेरे टुकड़े टुकड़े करके तुझे खा जाओंगा ठीक है कंकाल जी मैं कुछ भी करके आपको आपकी इंगुठी वापस ला कर दूँगा फिर राजू कुए से निकल कर दुम दबा कर वहां से सीधा अपने गाओं भाग जाता है फिर सुभे होने पर सीमा पूरे गाओं की औरतों को अपने अंगुठी दिखा दिखा कर उन्हें जलाने लगती है अजी आपको कुछ पता भी है गोपी ने अपनी पत्नी को इतनी कीमती अंगुठी तौफे में दी है और एक आप है जो आज तक तौफे में एक फूल भी तोड़ कर नहीं दे पाए अभी के अभी यहां से भाग जा तौव ऐसे ही मेरा दिमाग खराब हो रखा है और तुझे तोफे की पड़ी है जब देखो चिक-चिक-चिक करती रहती है चल भाग यहां से ये कैसे हो सकता है वह भूका गोपी तो लोगों से उधार मांगता फिरता है फला उसके पास इतनी कीमती अंगुठी खरीदने के पैसे कहां से आए जरूर दाल में कुछ काला है फिर वह भागता भागता गोपी के घर पहुच जाता है अए गोपी कहा है जल्दी बाहर निकल अए चोर कहां छपकर बैठा है जल्दी बाहर निकल अरे अरे ये चोर चोर क्या लगा रखा है सही तो कह रहा हूँ जल्दी उस गोपी चोर को बाहर भेजो और जो तुम ये अंगुठी पहन कर पूरे गाउं में घूम रही हो न ये वही अंगुठी है जो तुम्हारे पत ये अंगुठी किसी कंकाल की हाथ से चुराई है अरे नहीं नहीं ये तो मैं शहर से खरीद कर लाया हूँ ए राजू तेरी इतनी इम्मत मुझ पर चोरी का इल्जाम लगाता है मैं अच्छे से जानता हूँ जब से मैंने अपनी पत्नी को कीमती तौफा दिया है तब से अपने घर आ जाता है तभी उसकी पत्नी वहां आ जाती है और उसे परेशान देखकर उससे परेशानी का कारण पूछती है फिर राजू उसे पूरी बात बताता है अरे दैया रे दैया हम ये किस मुसीबत में फस गए अजी आप अभी के अभी उस सीमा से अंगूटी लेक कर उस भूत को वापिस कर आओ नहीं तो रात होते ही वे भूत यहां आ जाएगा अरी भागवान मैं गोपी के घर गया था लेकिन उन्होंने मुझे धक्के मार कर घर से पाहर निकाल दिया अजी मुझे लगता है वे इतनी असानी से अंगूठी नहीं देने वाली मेरे पास इसकी एक तरकीब है फिर रात होते ही राजू और अनिता गोपी के घर के बाहर पहुच जाते हैं भागवान वह देखो यह वही अंगूठी है जिसकी तलास में हम यहां आए हैं अजी लेकिन हम इसकी अंगूठी उतारे कैसे अगर हमने कोशिच भी की तो यह उठ जाएग तुम सही कहती हो हम इसकी अंगूठी निकाल नहीं सकते मेरे पास एक तरकीब है क्यों न हम इसे ही उठा कर उसकूएं के पास रख आएं जहां वह भूत रहता है वह अपने आप इससे निपट लेगा फिर वह दोनों धीरे से उसकी चारपाई को उठा लेते हैं और धीरे धीरे जंगल की ओर चल देते हैं कुछी देर में वह उस खंडर के पास पहुँच जाते हैं फिर वहाँ पहुच कर वह उस चारपाई को कुए के पास रख देते हैं अरे कंकाल जी आप कहा हो देखो मैं आपके लिए तोफ़ा लाया हूँ आप खुद ही बाहर आकर अपनी अमानत वाफस ले लो चलो प्रीतम हमारा काम तो हो गया आप यहां से चल्दी से निकल लेते हैं फिर वह दोनों वहां से भाग जाते हैं और एक पेड़ के पीछे जाकर छुप जाते हैं अरे वाँ मैंने तो सिर्फ अपनी अंगोठी मांगी थी वह गाओं वाला तो मेरे लिए एक और तौफ़ा ले आया ए भगवान ये सीमा कहां चली गई उसकी तो चारपाई भी गायब है कमख़त मेरी पत्नी को चारपाई के साथ ही उठा कर ले गया है रे प्रेतम प्रेतम तुम कहां चली गई तब ही गोपी सीमा की तलाश करने लगता है अरे भाई तुमने मेरी पत्नी को कहीं देखा है क्या हाँ भाई अभी अभी वो राजू और उसके पत्नी तुम्हारी पत्नी को चारपाए पर लेटा कर कहीं ले जा रहेते मुझे लगा साथ तुम्हारी पत्नी के तबियत खराब होगी ए भगवान कहीं वह दोनों उस खंडहर की तरफ तो नहीं गए फिर वह भी भागता भागता उस गुएं के पास पहुंच जाता है और वह और वहाँ पहुंच कर हैरान रह जाता है अरे नास मिटो मेरी पतनी को उस भूत के हवाले क्यों कराए अरे मर गई रे ये मैं कहां आ गई कहीं ये कोई सपना तु नहीं है नहीं मेरी रानी ये कोई सपना नहीं है मैं ही तुम्हारा राजा हूँ तभी तो तुमने मेरी दी हुई अंगूठी पहनी है चलो अब कुए में चलते हैं अब से वही तुम्हारा नया घर है फिर वह कंकाल सीमा को अपने कंधों पर उठा लेता है और उसे कुए में ले जाता है अगर आप आगे की कहानी देखना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं